कि भैया web development सैचुरेट हो चुका है, ये मेल में, कमेंट सेक्शन में, Telegram में, और अगर हमें कोई अगर नई टेक्नोलॉजी चूज करनी हो जहां पे बस सैचुरेशन ना हो, तो मैं कौन सी टेक्नोलॉजी चूज करूंगा? तो देखो, आपकी बात मैं बिल्कुल मानूंगा कि सैचुरेशन है, हम बात कर रहे हैं web development सैचुरेशन की, तो आपका वर्ड थोड़ा सा गलत है दोस्त, ठीक है। मैं समझाता हूं कैसे। सैचुरेशन का क्या मतलब होता है, आपने केमिस्ट्री पढ़ी होगी, एक सैचुरेशन पॉइंट आता है, वहां से क्या है हमारी चीजें आगे नहीं बढ़ रही हैं। तो क्या tech stack as in web development, Java, कोई टेक स्टैक आगे नहीं बढ़ रहा है? ऐसा नहीं है। यहाँ पे भीड़ बहुत हो गई है। क्यों? क्योंकि हर एक जिस इंसान को आप जानते हो वो आपको mern पढ़ा रहा है। और हम पढ़ कौन से कौन से बंदे रहे हैं? बीए वाला बंदा पढ़ रहा है, बीसीए वाला बंदा पढ़ रहा है, बीटेक वाला बंदा पढ़ रहा है, एमसीए वाला बंदा पढ़ रहा है, और आर्ट वाला बंदा पढ़ रहा है, एमबीए वाला बंदा वो भी कभी-कभी कर लेते हैं, ठीक है, but this is different stream. और इवन जो डिप्लोमा वाले बंदे हैं, आईटीआई कर रहे हैं, वो भी पढ़ रहे हैं, जो भाई कोई बी फार्मा कर रहे हैं वो भी पढ़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि इजीली अवेलेबल है। तो पहले के ज़माने में थोड़ा पीछे चलते हैं, जब लोगों पे H T M L C S S आती थी और किसी एक बंदे पे रिएक्ट आती थी, तो हम उसको सेलेक्ट कर लेते थे एज एन इन इंटरव्यू में कि वो बंदा स्किल्ड पर्सन है। अब मुझे एक बात मेरी बहुत ध्यान से सुनना, अगर दस लोग हैं उसमें से नौ लोगों पे भैया क्लोन ऐप बनाना आती है, क्योंकि भाई हर कोई दीदी भैया वही करा रहा है, कुछ चीजें डिफरेंट तो हो नहीं रही कि भाई क्लोन बना लिया, स्पॉटिफाई क्लोन बन गया, नेटफ्लिक्स क्लोन बन गया। अब एक बंदा ऐसा है उसने एक्चुअल डेवलपमेंट कर रखा है, उसकी प्रोफाइल में दम है, तो आप किसको सेलेक्ट करोगे? उस एक बंदे को। तो मैं आपको वही बताना चाह रहा हूं, सैचुरेशन कुछ नहीं हुआ है, कंपटीशन इतना बढ़ गया है और लोग इतने बढ़ गए हैं, भीड़ इतनी हो गई है कि एक डिग्री का मतलब नहीं रहा है यहाँ पे। हर एक बंदा दूसरे बंदे से मैं पूछता हूँ आप क्या कर रहे हो, बच्चा मेरे को वही जवाब देता है कि या तो मैं mern कर रहा हूँ, या मैं जावा कर रहा हूँ, मैं डेवऑप्स कर रहा हूँ। तो सब लोग करने लगे हैं चीज़ों को, अवेयरनेस हो गई है। तो अगर आपको इस पूरी भीड़ से अप जाना है तो आपको अपनी स्किल्स को अप लेके जाना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। तो स्किल सैचुरेटेड नहीं हुई है, बच्चे अवेयर हो गए हैं, चीजें करने लग गए हैं। सेम गोज विद डीएसए, आपने देखा होगा डीएसए के राउंड्स डिफिकल्ट होने लग गए हैं। क्यों? पहले अगर मैं किसी बच्चे से ट्री और ग्राफ का क्वेश्चन पूछता था तो इंटरव्यूज में नहीं बनता था, उससे मुश्किल होती थी। लेकिन आजकल इंस्ट्रक्टर इतने अच्छे हैं कि मैं आपको कुछ वीडियोस दूंगा, ठीक है, आपको पता चलेगा कि पहले के डिफरेंसेस पढ़ाने के तरीके में और अभी के तरीके में बहुत जमीन आसमान का फर्क है। कि पहले के लोगों में रिसोर्सेज नहीं होते थे, वो अपने आप से पढ़ते थे। अभी आपको इजीली अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, बच्चे पढ़ सकते हैं किसी से भी। तो इस बात को समझो। So is web development saturated, is Java saturated, Java full stack saturated, DevOps नहीं।
चीजें अभी भी उसी ग्रोथ से बढ़ रही हैं, बस फर्क इतना है कि अगर कोई टेक स्टैक, अगर कोई टेक स्टैक बढ़ रहा है 20%, तो बच्चे और इंजीनियर उसके साथ, इंजीनियर तो बढ़ ही रहे थे, अब उसमें अलग बच्चे और आगे, जैसे बीबीए, बीसीए, ये सारे लोग आ गए जो और कुछ तो ट्वेल्थ के बाद ही कर रहे हैं यार। आपने देखा होगा कुछ बच्चे कमेंट सेक्शन में भी बोलते हैं कि भैया मैं इलेवेंथ क्लास में हूं, मैंने mern कर लिया है, अब आगे क्या करूं, है ना। तो भीड़ इतनी है कि अगर टेक स्टैक 20% की ग्रोथ से बढ़ रहा है हर 2 साल में, 3 साल में, तो बच्चे वहीं 100% की ग्रोथ से बढ़ रहे हैं या फिर 50% की ग्रोथ से बढ़ रहे हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा टेक स्टैक सैचुरेटेड नहीं हुआ है भाई, वो अभी भी बढ़ रहा है, अभी भी अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं, ठीक है। अब एआई में आप बात करोगे, एआई नया, नया, नया निकला है, इसमें भी वही बात है कि अब एक अभी छोटा पार्ट है, ठीक है, धीमे धीमे करके इसको भी घेर लेंगे। तो कंपटीशन हर जगह होगा, आप अपनी स्किल्स पे काम करो। अब चलो आप कहते हो कि भैया सैचुरेशन हो चुका है, तो थोड़ा कौन सा टेक स्टैक चूज करें। देखो जावा चूज कर लो, जावा फुल स्टैक, सेम कहानी उसमें है। आप mern चूज कर लो, सेम कहानी mern में है। आप क्लाउड चूज कर लो, हालांकि क्लाउड अभी लोगों पे इतना नहीं आता है जितना आप जावा और mern में फील करोगे चीजों को। हाँ, आप क्लाउड की तरफ जा सकते हो, ठीक है, इजी है। आप डेवॉप्स की तरफ जा सकते हो, डेवॉप्स पढ़ सकते हो, ठीक है। लेकिन ये सारी चीजें तब आएंगी जब आपको क्लाउड के साथ साथ, मैं लिख देता हूं, आपको क्लाउड के साथ साथ यहाँ पे और भी चीजें आएंगी, जैसे आपको AWS आता है, है ना, आपको कुबेरनेटिस आता है, आपको डॉकर आता है, राइट, और आपको इनका पूरा जेनकिंस आता है, ठीक है, आपको टेराफॉर्म आता है। ये सारी चीजें ऑटोमेट करती हैं सारे प्रोसेस को। तो अगर आप एक क्लाउड इंजीनियर हो, सर्टिफाइड एसोसिएट, तो आपके लिए ये चीजें बहुत ज्यादा हेल्पफुल है, ठीक है। अब आगे और कोई टेक्नोलॉजी भैया, ठीक है, आप इतना अभी डिमांडिंग नहीं है और अभी आ जाएगा, लेकिन आप एआई की तरफ जा सकते हो। और टेक्नोलॉजी भैया आप वेब थ्री की तरफ जा सकते हो, लेकिन अभी, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी 4 से 10 साल तक तो मैं तुम्हें रिकमेंडेड ही नहीं करूंगा, क्योंकि इस टेक्नोलॉजी का ही नहीं पता कि लोग आने देंगे या नहीं आने देंगे। तो अभी इसको भूल जाओ, ठीक है, अभी इसको भूल जाओ। You can focus in it. अब आप किस पे फोकस कर सकते हो, डेटा इंजीनियर पे कर सकते हो, लेकिन जैसा कंपटीशन यहाँ है वहां भी होगा। अब आपको लग रहा होगा भैया क्यों ना मैं IT छोड़ दूं, ये सब सारी चीजें तो बेकार हैं भैया, मैं IT छोड़ देता हूं और मैं अपना कुछ स्टार्ट करूंगा, मैं यूपीएससी, क्योंकि एक बच्चे का मेरे पास आया था कि गवर्नमेंट एग्जाम बहुत बेटर है आईआईटी और ये IT engineering से। तो चलो, एक मेरा दोस्त है, देखो ये आपको फोटो दिख रही होगी, आ, मैं और ये जब मैं आईआईटी की तैयारी कर रहा था और ये अपनी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा था, ठीक है। इसने अपनी साल के, अपनी पूरी ज़िंदगी के छः साल दिए, लेकिन फिर भी आईपीएस और आईएएस नहीं निकला, लेकिन he is working on top grade officers, okay, अभी भी काम कर रहा है। अब देखो, जब मेरी इन लोगों से जान पहचान है इसीलिए मुझे ये सारी चीज़ें पता हैं। तो तुम्हें पता है कि यूपीएससी और आईएएस, ये आईएएस और पीसीएस बनने में आ, कितनी, कितना परसेंटेज ऑफ एक्सपेक्टेंस है, कितनी आप कितने परसेंटेज हैं जिसमें आप चूज किए जाओगे।
पॉइंट वन परसेंट, ठीक है। लेट्स सी, लेट्स सी, देखो आप चैट जीपीटी पे भरोसा करते हो, राइट? मैंने चैट जीपीटी से पूछा what chances in percentage I have I to become IPS और IAS if I give and I am from a general category, okay. मैं अपने तरीके से ही पूछूंगा, मैं नहीं पूछ सकता। तो देखो ये क्या कहता है कि आपके पॉइंट वन और पॉइंट टू परसेंटेज चांसेस हैं। भाई इतनी सारी भीड़ में से मुझे सिर्फ पॉइंट वन परसेंट चांसेस है मेरे करियर का सक्सेसफुल होने में, और मेरी पूरी फैमिली मेरे पे डिपेंडेंट है। आप करना चाहोगे यूपीएससी? अब बताना मुझे, जो भी बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं कि भैया गवर्नमेंट जॉब बहुत बेटर है, बेटर है ऑब्वियसली होगी, बहुत सारे प्रोन्स एंड कॉन्स होते हैं हर चीज़ के, ठीक है। किसी मामले में प्राइवेट है, मतलब डेवलपर अच्छे हैं, आप कहीं से भी काम कर सकते हो, रिमोट कर सकते हो, किसी मामले में आईटी जॉब्स बेटर है, राइट। तो हमें ये नहीं सोचना है कि भैया ये बेटर है वो बेटर है, आपको जो आप जो स्किल पर्सन हो आप वो करो। भाई ये बहुत कम हमारी एक, एक मैं इतनी कम परसेंटेज में ट्रस्ट नहीं कर पाऊंगा। चलो मैंने पूछा कि क्यों ना मैं अपना बिजनेस खोलता हूँ, जैसे कि आ, बहुत से लोग खोलते हैं कि टी शर्ट का बिजनेस खोल दिया, इसका खोल दिया। तो मैंने इससे पूछा कि भैया अगर मैं ऑनलाइन टी शर्ट का बिजनेस खोलता हूँ और उसे बेचने लग जाता हूँ, ठीक है, what will be the chances, what will be the chances. तो देखो टेन टू ट्वेंटी परसेंट है कि आपका बिजनेस सक्सेसफुल हो जाएगा, इसमें तब भी चांसेस हैं। फिर मैंने इससे कुछ और क्वेश्चंस पूछे कि मैं कुछ और बिजनेस करता हूं, तो किसी में इसने बताया कि टेन परसेंट है। लेकिन अब मेरी एक बात सुनो, अब आप इतना पढ़ जाओगे तो मोमोज थोड़ी ना बेचोगे। ऑब्वियसली आप एसएससी की या फिर आईएएस की तैयारी करोगे, आप आईपीएस का पेपर दोगे, राइट, यूपीएससी का पेपर दोगे, है ना, एसएसबी का दोगे, तो एक हाई क्लास के लिए तैयारी करोगे, है ना। जब आप mern कर रहे हो तो ऑब्वियसली आई थिंक आपने ग्रेजुएशन कर ली होगी। तो ये आप इस कैटेगरी में लाए होते हो। ये कैटेगरी के लिए आपको पैसा चाहिए। अगर आपके पास पैसा ही होता तो आप mern क्यों करते, राइट। आपके पास पैसा ही होता तो आप यूपीएससी क्यों करते, है ना। ऐसा नहीं है कि पैसे वाले नहीं करते, बट जनरली लोग नहीं करते, वो अपना बिजनेस करते हैं। अब देखो मैंने इससे क्या क्या पूछा कि अगर ऐसा कोई चांस है कि अगर मैं अपना डेवलपमेंट करूं तो मैं एक सक्सेसफुल इंजीनियर, कितने परसेंटेज चांस है? तो देखो ट्वेंटी टू परसेंटेज चांस है कि मैं एक सक्सेसफुल डेवलपर बन पाऊंगा। इसके पीछे रीजन है यार, देखो आपको अपॉर्चुनिटीज जो मिलती हैं, you can compete in India, ठीक है, and you can compete in outside India. It's not about कि इंडिया में आप जर्मनी, आप कनाडा, आप ऑस्ट्रेलिया, आप यूके, यूएस, सारी जगह पे आप compete कर सकते हो। हालांकि आपको एक्सपीरियंस और नॉन एक्सपीरियंस जो भी मैटर है, लेकिन आपको चांस तो मिलता है ना अप्लाई करने का। तो अब आप सोचो कि इजी किस में है, आईटी में या फिर यूपीएससी में। तो आई थिंक मैंने आपको थोड़ा सा नज़रिया चेंज किया होगा और आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं जो कर रहा हूं, बस एक ब्रह्मास्त्र आपको याद रखना है कि आप जो कर रहे हो आपको उसमें टॉप पे जाना है, बस खत्म।
आपको आपकी जॉब लेने से कोई रोक नहीं सकता। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Telegram ग्रुप को कोई भी डाउट पूछने हैं तो सब्सक्राइब कर लो, मतलब फॉलो कर लो, अगर लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ओके, और इंस्टाग्राम पे अगर मुझे फॉलो करना चाहते हो तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। Okay, I will see you in next video. कोई भी कोर्स देख रहे हो या फिर डीएसए से या फिर जावा से रिलेटेड, हाँ लेकिन एक शर्तों पे पहले देखो, अगर आपको अच्छा लगे, कुछ वीडियोस मैंने दूसरे चैनल पर डाली हुई हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तभी आप हमारे पास आके एनरोल करना। कोई ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ वीडियो देखो और एंजॉय करो। ओके, I hope मैंने आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर किए होंगे। टेक केयर, बाय बाय, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।